Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं class 12 की flamingo बुक का last chapter which is going places, and इसके ऑथर है A R Barton. So author के बारे में पढ़ते हैं पहले कि ए आर बार्टन कौन है। A R Barton is a modern writer who lives in Zurich and writes in English. तो ए आर बार्टन जो है एक काफ़ी मॉडर्न राइटर है जो ज्यूरिख में रहते हैं और इंग्लिश में रहती हैं इनके सारी writings. Okay, in the story Going Places Barton explores the theme of adolescent fantasizing and hero worship. तो बेसिकली ये चैप्टर में हमको ए आर बार्टन क्या बता रहे हैं, किस दो थीम्स के बारे में बता रहे हैं। एक है एडोलेसेंस, एडोलेसेंट फैंटेसाइजिंग एंड दूसरा है हीरो वर्शिपिंग। अब एडोलेसेंट क्या एज होती है? एडोलेसेंट वो एज होती है जब कोई बच्चा या कोई लड़का या लड़की 12 या 11 इयर्स के बाद आते हैं, यानी 13 इयर्स से जब हम बड़े होने लगते हैं, हम अडल्ट बेसिकली एडोलेसेंस टीनेजर बनने लगते हैं, तो वो होती है एडोलेसेंट एज। तो यहाँ पे ऑथर बता रहे हैं कि जब कोई लड़का या लड़की या कोई सा भी बच्चा एडोलेसेंस में आता है यानी टीनेजर बनता है, तो कई सारी चीज़ें फैंटेसाइज करता है, यानी ये बच्चों में इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं होता, तो ये लाइफ की रियलिटी को नहीं समझते हैं, बल्कि क्या करते हैं, अलग-अलग चीज़ें इमेजिन करने लगते हैं जो इनके रीच से बहुत दूर है। फॉर एग्जाम्पल, कोई सोचने लगता है मैं तो एक्टर बनूंगी, हो सकता है कि उसके लिए एक्टर बनना पॉसिबल नहीं है, वो इस फैमिली से बिलोंग करती है कि शायद एक्टर ना बन पाए। तो इंसान लाइफ की रियलिटी को, प्रैक्टिकलिटी को नहीं समझता है, बस फैंटेसाइज करता है। क्यों? क्योंकि अभी इन बच्चों में एक्सपीरियंस की कमी है, ये अभी टीनेजर्स हैं। तो बेसिकली इसी के बारे में हम चैप्टर में आज पढ़ेंगे। और दूसरी चीज़ हम पढ़ेंगे हीरो वर्शिप। अब हीरो कौन होते हैं? हीरो यानी जो फेमस हीरो होते हैं, हीरोइंस होती हैं, एक्टर्स एक्ट्रेसेस होते हैं। तो ये जो कुछ लोग होते हैं, जो टीनेजर बच्चे होते हैं, ये भगवान को भूल के, सबको भूल के, जैसे कि इन हीरो एंड हीरोइंस को वर्शिप करने लगते हैं, इनकी पूजा कर रहे हैं जैसे दिन रात, जैसे वो कपड़े पहनते हैं वैसे ही सेम ये भी पहनेंगे, जैसे वो लोग हेयर स्टाइल रख रहे हैं वैसे ये टीनेजर बच्चे भी हेयर स्टाइल रखेंगे। तो ये सब बड़ी बड़ी चीज़ें फैंटेसाइज करते हैं, अपने दिमाग में इमेजिन करते हैं। क्यों? क्योंकि इन बच्चों में अभी एक्सपीरियंस की कमी है, इन्होंने भी दुनिया नहीं देखी, इन्होंने जैसा टीवी में देखा, जैसा फेमस लोगों को देखा, तो बस वैसा बनने की कोशिश करेंगे और उनके जैसा अपने आप को बनाने की कोशिश करेंगे। तो इस चैप्टर में भी हम इन दो तीन चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। Let's begin with the introduction of the chapter. और चैप्टर को इंट्रोड्यूस करने से पहले ये इस चैप्टर में कौन-कौन है, क्या-क्या इस चैप्टर के में कैरेक्टर्स हैं, वो सब मैं आपको बताऊंगी। बेसिकली ये चैप्टर रिवॉल्व करता है सोफी के अराउंड। सोफी एक टीनेजर लड़की है, she is a Sophie एक टीनेजर है, उसी की क्लासमेट, उसी की बेस्ट फ्रेंड है Jancy, a friend and classmate of Sophie. तो इसमें सेकंड कैरेक्टर है जैंसी। थर्ड कैरेक्टर है जियोफ। जियोफ है सोफी का एल्डर ब्रदर, यानी कि उसका बड़ा भाई। फिर है डेरेक। डेरेक भी सोफी का ब्रदर है, लेकिन उसका यंगर ब्रदर है, उसका छोटा भाई है। ओके, फिर है डैनी कैसे। डैनी कैसे कौन है? एक यंग आयरिश फुटबॉल प्लेयर है। तो बहुत यंग सा है, फुटबॉल प्लेयर है, आयरिश है, सुंदर दिखता है, ही इज़ वेरी हैंडसम। तो सोफी जैसी यंग लड़कियां हैं या सोफी जैसी टीनेजर लड़कियां इन सब फेमस पर्सनालिटीज़ को लाइक करने लगती हैं एंड एडोलेसेंस एज में है तो उसके बारे में ही सोचती हैं, वो सब चीज़ें फैंटेसाइज करने लगती हैं जो कि अभी पॉसिबल ही नहीं है। ओके, तो डैनी कैसे एक यंग आयरिश फुटबॉल प्लेयर है और चैप्टर में सोफी के फादर और सोफी के मदर भी हैं जिनके बारे में कुछ कुछ बातें बताई गई हैं। Okay, so these all are the characters जो कि हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। Introduction of the chapter. The story revolves around a teenage girl Sophie, her family and friends. तो बेसिकली स्टोरी किसके अराउंड चल रही है? एक लड़की जिसका नाम है सोफी, इसमें उसकी फैमिली यानी उसके मदर फादर, उसका बड़ा भाई, उसका छोटा भाई, सबके बारे में और उसकी फ्रेंड जानसी के बारे में काफ़ी सब हम यहाँ पे पढ़ेंगे। She is a day dreamer. Sophie क्या है? डे ड्रीमर है, हमेशा खोई रहती है, दिन में भी ख्यालों में खोई रहती है, लाइफ की रियलिटी को देखना नहीं चाहती। Who is always lost in her dreams of becoming rich and sophisticated. तो उसके दिमाग में सिर्फ यही ख्याल आते रहते हैं कि मैं बहुत रिच बन जाऊँ, सोफेस्टिकेटेड बन जाऊँ, यानी कि बहुत बड़े बड़े लेवल के काम करूँ, बहुत पैसा कमाऊँ, यही सब इस सोफी के दिमाग में चलता रहता है। Though in reality she is a worker at biscuit factory. लेकिन रियलिटी क्या है कि वो एक बिस्किट बनाने वाली फैक्ट्री में काम करती है अपनी फ्रेंड जानसी के साथ। तो उसकी रियलिटी क्या है और क्या वो ड्रीम्स देख रही है, वो इन सब चीज़ों को नहीं बैलेंस करी। वो तो बस एक यंग लड़की है जो देख रही है बस वैसा ख्याल करती जा रही है जैसे कि आजकल के टीनेजर्स करते हैं। The story suddenly twists up when Sophie make a wild imagination of meeting Danny Casey, a famous footballer. तो स्टोरी में एक छोटा सा ट्विस्ट आता है, टर्न आता है, जब एक दिन सोफी डैनी कैसे जो एक यंग फुटबॉल का प्लेयर है उसको देखती है और इमेजिन करने लगती है कि मैं डैनी कैसे से मिली थी, और फिर सबको बताती कि मैं डैनी कैसे से मिली थी, उसने मुझे ये बोला, मैंने ऐसा बोला, अब हम मिलने भी वाले। ये सब कुछ रियलिटी में नहीं होता, बट क्योंकि वो फैंटेसाइज कर रही है, इमेजिन कर रही है, तो वो उन्हीं ख्यालों में खोई रहती है और सबको यही बताती है। She also makes a story in front of her brother that Casey will come to meet her on a fixed day as per a promise he made to her. तो अपने बड़े भाई को ये भी बताती है वो कि डैनी कैसे मुझसे मिला था और उसने मुझसे प्रॉमिस भी किया है कि वो मुझसे सो एंड सो डेट पे मिलेगा। तो ये सब फॉल्स चीज़ें अपनी इमेजिनेशन के बेसिस पे वो अपने घर वालों को बताती है। But nobody had come to meet him as it was just her imagination and fantasy. पर वो गई भी मिलने, एक पर्टिकुलर जगह पे गई मिलने एंड कोई उससे मिलने नहीं आया। क्यों? क्योंकि ये तो सिर्फ उसकी इमेजिनेशन थी, उसकी फैंटेसी थी और उसके घर वाले भी उसकी बातों पे बिलीव नहीं करते क्योंकि पता है कि सोफी भी बहुत छोटी है, टीनेजर है, कुछ भी कुछ भी बोलती रहती है। तो इसी के बारे में हम आज पूरा चैप्टर पढ़ेंगे।
So let's begin with the introduction, uh, with the deep explanation of the chapter. When I leave, Sophie said, coming from home, coming home from school, I am going to have a boutique. तो यहाँ पर दो फ्रेंड्स के बीच में कॉन्वर्सेशन चल रही है, एक है सोफी, एक उसकी फ्रेंड है जैंसी। ये लोग स्कूल से अपने घर लौट रही हैं दोनों लड़कियाँ और आपस में बात कर रही हैं। तो सोफी जैंसी से कहती है, जब मैं छोड़ूंगी school, when I leave, Sophie said, coming home from school, I am going to have a boutique. तो कहती है अब जब मैं स्कूल ख़त्म हो जाएगा तो मैं क्या खोलूँगी, अपना बुटीक खोलूँगी। हम सबको पता है बुटीक क्या होता है, a small shop selling fashionable clothes. तो एक ऐसी जगह जहाँ पे फैशनेबल क्लोथ्स मिलते हैं उसे हम बुटीक कहते हैं। तो सोफी कहती है मैं क्या बनूंगी, मैं, मैं तो एक डिज़ाइनर बनूंगी और अपना बुटीक खोलूंगी। Jancy linking arms with her along the street look doubtful. तो जैंसी और वो साथ में चल रहे हैं और जैंसी उसके कंधे पे ऐसे हाथ रखी हुई है और उसको डाउटफुली देखती कि तुम बुटीक खोलोगी, क्योंकि वो थोड़ी सी शॉक्ड है क्योंकि बुटीक खोलने में पैसा लगता है। Takes money Soph, something like that. तो जैंसी सोफी को प्यार से सोफ कहती है, शॉर्ट फॉर्म में कहती है उससे कि सोफी इतना इतना सा बुटीक खोलने में क्या लगते हैं, पैसे, बहुत सारा मनी लगता है। I find it, Sophie said, staring far down the street. तो सोफी कहती है हाँ मैं ढूंढ लूँगी, कुछ ना कुछ करके मैं पैसे कमा लूँगी। और सड़क पे दूर तक ऐसे देखने लगती है कहीं शायद जैसे उसके मन में होप है, उम्मीद है कि हाँ मैं पैसे कमा लूँगी। Take you a long time to save that much. तो सोफी कहती है जैंसी से, सॉरी जैंसी कहती है सोफी से कि तुम्हें पैसे कमाने में बहुत टाइम लगेगा Sophie. Well I will be a manager then, yes of course, to begin with. तो सोफी कहती है हाँ तो ठीक है, मैं कहीं पर मैनेजर बन जाऊंगी, थोड़ा बहुत काम कर लूँगी और फिर थोड़े पैसे आ जाएंगे टू बिगिन विथ। तो बोलने लगी कम से कम शुरुआत में तो मेरे पास कुछ पैसे आ जाएंगे, फिर बुटीक बनाना स्टार्ट कर दूंगी। तो इन सब कॉन्वर्जेशन से हमें क्या समझ में आ रहा है कि जो सोफी है उसको लाइफ की प्रैक्टिकलिटी समझ में नहीं आ रही, वो अपने सपनों की दुनिया में और हर चीज़ के लिए बोल रही है हाँ तो ऐसे नहीं तो वैसे कर लूँगी, वैसे नहीं तो ऐसा कर लूँगी। और ऑन the other hand जो जैंसी है वो प्रैक्टिकल है, प्रैक्टिकल है, समझदार है, उसे पता है कि ये दोनों बिस्किट फैक्ट्री में काम करते हैं, पुअर हैं और ये लोग इतने बड़े बड़े सपने नहीं देख सकते क्योंकि हर चीज़ के लिए पैसा लगता है। Till I've got enough, but anyway, I know just how it's all going to look. तो सोफी कहती है जैंसी से हाँ ठीक है मैं कैसे भी पैसे कमा लूँगी और तब तक कमा लूँगी जब तक इनफ पैसे, सफिशिएंट पैसे मेरे पास नहीं आ जाते, और मुझे पता है how it's all going to look. और उसे पता है कि हाँ ठीक है जब मेरे पास पैसा आ जाएगा तो सब चीज़ें कैसे दिखेंगी, सब कैसा हो रहा है, सब मैं अपने दिमाग में इमेजिन कर सकती हूँ। तो ऐसा सोफी कह रही है जैंसी से। They wouldn't make you a manager straight off Soph. तो जैंसी कहती है कि सोफी तुम कहीं पर भी जाओगे तो वो तुम्हें स्ट्रेट अवे वहाँ का मैनेजर नहीं बना देंगे, हमारी पढ़ाई भी कंप्लीट नहीं हुई अभी।
I'll be like Mary Quant, Sophie said. I'll be natural. तो सोफी कहती है मैं मैरी क्वांट जैसे बनूंगी। तो मैरी क्वांट एक बहुत फेमस फैशन डिज़ाइनर है, ओके, जिसकी पिक्चर आप मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे देख रहे हैं। तो कहती है मैं तो मैरी क्वांट जैसे बनूंगी और मैं नेचुरल रहूंगी, यानी मैं अपने कपड़ों की जो भी डिज़ाइंस बनाऊंगी वो क्या रहेंगी, बहुत नेचुरल मेरी डिज़ाइंस रहेंगी वो। They'll see it from the start. I'll have the most amazing shop the city's ever seen. तो दे कौन है? देख मतलब इस दुनिया के लोगों के बारे में सोफी बोल रही है और कहती है कि देल सी, ये दुनिया देखेगी कि कितनी मैंने नेचुरल डिज़ाइंस बनाई हैं और कितने शुरू से मैंने काम करना स्टार्ट किया, कितना अमेजिंग शॉप, कितनी अमेजिंग मेरी बुटीक रहेगी और दुनिया देखेगी। तो इस टाइप की बातें सोफी कह रही है जैंसी से। Jancy, knowing they were both earmarked for the biscuit factory, became melancholy. Earmarked क्या होता है? रिजर्व्ड। और मेलनकली का मतलब क्या होता है? सैड, दुखी होना। अब जैंसी को पता था कि ये लोग ईयर मार्क्ड हैं यानी रिजर्व्ड हैं बिस्किट फैक्ट्री के लिए, क्योंकि इनका माइंड पहले से फैमिली ने इन लोगों की प्रिपेयर करके रखा है कि जैसे ही स्कूल खत्म होगा तुम लोग बिस्किट फैक्ट्री में काम करोगे। लेकिन सोफी की इस तरीके की बड़ी बड़ी बातें सुन के, जो कि शायद प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, जैंसी दुखी हो जाती है कि सोफी कैसे बोल रही है सब चीज़ें। She wished Sophie wouldn't say these things, और वो उम्मीद करती है, कोशिश करती है कि सोफी इस तरीके की बड़ी बड़ी बातें ना करे क्योंकि वो हम जैसे पुअर लोगों के लिए पॉसिबल नहीं है। When they reached Sophie's street, Jancy said, It's only a few months away now, Soph. You really should be sensible. तो जब वो लोग सोफी के घर की सड़क तक पहुंच गए, क्योंकि वो लोग घर स्कूल से घर आए थे, तो जब वो सड़क तक पहुंच गए, स्ट्रीट तक जहाँ पे सोफी का घर है, तो वहाँ पर जैंसी सोफी से कहती है, जैंसी सिर्फ कुछ मंथ्स बचे हैं हमारा स्कूल ख़त्म होने में और तुम्हें सेंसिबल बातें करनी चाहिए, यानी तुम्हें इधर उधर की फालतू बात नहीं करनी चाहिए, कुछ ऐसी बात करो जो सेंसिबल है, जिसमें एटलीस्ट दिमाग लगाओ कि हमें अब स्कूल ख़त्म होने के बाद बिस्किट फैक्ट्री में काम करना है और तुम कभी तुम्हें मैरी क्वांट बनना है, कभी तुम्हें बुटीक खोलना है, तुम कुछ सेंसिबल बातें करो। They don't pay well for shop work, you know that, your dad would never allow it. और जैंसी सोफी से कहती है कि सोफी तुम्हें पता है कि तुम्हारे डैड एक शॉप में काम करते हैं और वहाँ पे अच्छी पेमेंट नहीं मिलती, और जब तुम उन्हें ये कहोगे कि तुम्हें बुटीक खोलना और बिस्किट फैक्ट्री में काम नहीं करना, तो वो बहुत गुस्सा होंगे और तुम्हें कभी अलाउ नहीं करेंगे सोफी। और an actress, no there is real money in that, yes, and I could may maybe have the boutique on the side.
अब यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है कि अब सोफी कह रही है अच्छा चलो मैं क्या बन जाती हूँ, मैं एक एक्ट्रेस बन जाती हूँ, एक हीरोइन बन जाती हूँ। तो हमें यहाँ क्या पता चल रहा है कि सोफी कुछ भी बोले जा रही है क्योंकि उसे एक्सपीरियंस नहीं, उसे पता नहीं कि क्या सही है क्या गलत है, क्या रियल लाइफ है, क्या प्रैक्टिकल ज़िंदगी ज़िंदगी है हमारी। पहले वो बोलती मैं बुटीक खोल लूँगी, अब वो कहती है चलो मैं एक्ट्रेस बन जाती हूँ, क्योंकि वैसे भी एक्ट्रेसेस को रियल वर्क नहीं करना पड़ता, यानी कोई ज़्यादा मेहनत काम मेहनत का काम नहीं करना पड़ता और उनको रियल मनी यानी गुड अमाउंट ऑफ पैसा मिलता है एक्ट्रेसेस को। तो कहती है मैं एक्ट्रेस बन जाऊंगी, थोड़ा बहुत काम करूंगी और साइड बाय साइड अपना बुटीक भी खोल लूंगी, दोनों काम कर लूंगी मैं। Actresses don't work full time, do they? फिर वो जैंसी से पूछती है एक्ट्रेसेस पूरा टाइम काम करती है क्या, करती है क्या जैंसी? ऐसा वो जैंसी से पूछ रही है। तो सोचो जिस प्रोफेशन के बारे में उसे नॉलेज नहीं है उसे वो बनना है। Anyway that or a fashion designer, you know something a bit sophisticated. तो वो कहती है हाँ ठीक है, ये नहीं तो वो, या तो मैं एक्ट्रेस बन जाऊंगी या तो फैशन डिज़ाइनर बन जाऊंगी, कुछ भी बनूंगी, लेकिन जो भी बनूंगी बहुत सोफेस्टिकेटेड बनूंगी, यानी worldly experience and knowledge of fashion and culture, यानी ऐसी वो इंसान बनूंगी जिसको हर चीज़ का बहुत नॉलेज है और जिसको कोई भी चीज़ अच्छे से आ, सही बिहेवियर से करने आती है। तो कहती है मैं सोफेस्टिकेटेड या तो एक्ट्रेस बनूंगी या तो मैं क्या बन जाऊंगी, या तो एक बुटीक खोल लूंगी अपना। And she turned in through the open street door, leaving Jancy standing in the rain. और बस ये बोल के वो अपने घर में चली गई सोफी, और वहीं जैंसी को बारिश में अकेला छोड़ के चली गई। If ever I come into money, I'll buy a boutique. अब क्या होता है, अब जैन जो सोफी है वो स्कूल से घर आ गई और घर में एंटर हुई है, और घर में एंटर होते ही सब जो भी लोग वहाँ बैठे हैं उसके फैमिली मेम्बर्स उनसे बोलती है जब भी मेरे पास पैसा आएगा ना मैं अपना बुटीक खोलूंगी। ये वो किसको बोल रही है, अपने फैमिली मेम्बर्स को, ठीक है। वो कहती है अब जब मेरे पास पैसा आएगा तो मैं क्या खोलूंगी, अपना बड़ा सा बुटीक खोलूंगी मैं। हाँ, if you ever come into money, if you ever come into money, you'll buy us a blessed decent house to live in. Thank you very much. तो अब ये बहुत थोड़े से गुस्से में और थोड़े एरोगेंट तरीके से ये सोफी के फादर बोलते हैं उसको, कहते हैं जब तुम्हारे पास पैसा आएगा, कहते हैं जब तुम्हारे पास पैसा आया अगर कभी तो तुम हमारे लिए एक बहुत डिसेंट, एक बहुत अच्छा सा घर खरीदोगी, थैंक यू वेरी मच. और वो थैंक यू क्यों बोलते हैं, क्योंकि उन्हें अभी अभी शायद उनकी मदर ने पाए कुछ खाने को दिया तो उसके लिए वो थैंक यू कह रहे हैं। Sophie's father was scooping shepherd's pie. तो ये एक बुटीक होता है और ये जो आप देख रहे हैं इसको हम पाए कहते हैं।
तो सोफी के फादर क्या कर रहे हैं? स्कूपिंग। स्कूपिंग यानी ईटिंग वेरी फास्ट, जल्दी जल्दी बहुत तेज तेज वो शेपर्ड पाई खा रहे हैं अपने माउथ में as hard as he could go. क्यों? क्योंकि शायद सुबह से वो बहुत मेहनत करके आए, बहुत थके हुए अभी भी घर में आए, तो उनको जो भी पाए खाने को दिए उनकी वाइफ ने, वो जल्दी जल्दी वो खा रहे हैं। His plump face still grimy and sweat marked from the day. Plump face का मतलब क्या होता है? राउंड फेस, जिस इंसान का गोल चेहरा होता है। तो सोफी के फादर का फेस कैसा था? प्लम्प फेस। ग्रिमी मतलब डर्टी या सॉइल्ड। तो वो बताते हैं कि भाई जो सोफी के फादर हैं वो जल्दी जल्दी खा रहे थे क्योंकि पूरे दिन की बहुत मेहनत करके आए थे, फेस उनका गोल था और ग्रिमी था, यानी काफ़ी डर्टी, धूल मिट्टी से हो रहा था क्योंकि पूरे दिन से बहुत ज़्यादा वो काम करके आ रहे थे और पसीना पूरा बह रहा था उनके फेस पे। She thinks money grows on trees, doesn't she, Dad? Said little Derek, hanging on the back of his father's chair. तो यहाँ पर कौन है? यहाँ पर अब छोटे भाई की बात हो रही है सोफी के, जिसका नाम है डेरिक। तो डेरिक अपने फादर की चेयर के पीछे से हैंग हो रहा है, लटक रहा है और कह रहा है पापा इसको तो लगता है कि पैसा शायद पेड़ पर उगता है, इसलिए ऐसी बातें कर रही है। देयर मदर साइड, साइड मतलब ब्रेथ आउट, ऐसे जो करते हैं। तो ये सब आपस में सबकी बहस हो रही है इस तरीके से। ये सब उनकी मदर देख के क्या करती है कि हमेशा ये लोग आपस में इस तरीके से बहस करते हैं। Sophie watched her back stooped over the sink and wondered at the incongruity of the delicate bow which fastened her apron strings. Stooped का मतलब क्या होता है? शोल्डर बेंड फॉरवर्ड, जब आपका शोल्डर आगे की तरफ बेंड होता है और आप कुछ काम कर रहे हो। तो सोफी ने अपनी मदर को देखा जिनका बैक सिंक यानी वो बेसिन जो किचन में होता है जिसमें बर्तन धुल रहे होते हैं, उनको देखती कि वो इस तरीके से झुक के अपना कुछ बर्तन वगैरह वॉश कर रही है और वंडर करती है। और सोफी सोचती है इनकॉन्ग्रुइटी यानी इनअप्रोप्रिएट, जो सही तरीके से ये जो बो है, जो उनके ये क्या होता है, ये पूरा एप्रन है और एप्रन का ये क्या है, बो। तो वो सोच रही है अपनी मदर को देखे कि मेरी माँ कितना काम कर रही है, कितनी मेहनत कर रही है, और जो उनका एप्रन का बो है वो भी सही तरीके से बंधा नहीं हुआ है, फासन नहीं है, यानी उनको ये भी ख्याल नहीं कि मैं कैसी दिख रही हूँ और इतनी मेहनत कर रही है बेचारी मेरी माँ। The delicate seeming bow and the crooked back. Crooked back मतलब बेंड बैक, तो यानी कि वो अपनी माँ को देख रही है कि ये जो बो बंधा हुआ है कितना लूज बंधा हुआ है और उनकी जो बैक है वो क्रुक्ड यानी आगे की तरफ झुकी हुई है और वो कुछ काम कर रही है झुक के किचन में। The evening had already blacked in the windows and the small room was steamy from the stove and cluttered with the heavy breathing man in his vest at the table and the dirty washing piled up in the corner. तो अब क्या हो रही है, अब शाम blacked out, blacked in the window मतलब अब रात हो रही है, शाम का समय आ रहा है और जिस रूम में वो लोग रहते हैं वो पूरे रूम में स्टीमी हो गया है, यानी बहुत धुआं फैल गया है क्योंकि इस तरीके से उसकी मॉम खाना बना रही है रात का डिनर, तो पूरे कमरे में वहाँ क्या फैल गया है, धुआं, स्टीम फैल गया है स्टोव से। एंड क्लटर्ड का मतलब क्या होता है, अनटाइडी, गंदा, डर्टी। और वो बता रही है कि पूरा घर जो है हमारा पूरा रूम वो इस तरीके से डर्टी है, पूरा हर सामान इधर उधर फैला हुआ है। कोने में वॉशिंग यानी झूठे बर्तन भी रखे हुए हैं जो अभी और धोने बाकी थे। और जो उनके फादर हैं वहाँ बैठे हुए हैवी ब्रीदिंग कर रहे हैं, यानी कि बहुत मुश्किल से सांस ले रहे हैं क्योंकि पूरे घर में इस तरीके से स्टीम धुआं फैल गया है। और क्या पहने हुए हैं उनके फादर? वेस्ट, जिसे हम बनियान भी कहते हैं। वो बैठे हुए हैं। तो Sophie felt a tightening in her throat, और ये सब घर में इतना धुआं देख के, उसके फादर खांस रहे हैं और इतना गंदगी देख के Sophie felt tightening in her throat, यानी ऐसा लग रहा था कि उसकी सांस जा रही है, उसकी जान निकलने वाली है। So she went to look for her brother Geoff. तो फिर वो वहाँ से चली गई और दूसरे कमरे में उसका बड़ा भाई जियोफ था उसके साथ बैठने चली गई क्योंकि वहाँ पे बहुत धुआं और गंदगी थी, तो वो चली गई उस रूम से। He was kneeling on the floor in the next room, tinkering with a part of his motorcycle over some newspaper spread on the carpet. Kneeling का मतलब क्या होता है? घुटने के बल बैठना, इस तरीके से। और टिंकरिंग का मतलब क्या होता है? Be in a position in which body, sorry, tinkering का मतलब होता है रिपेयरिंग, यानी जब आप कोई चीज़ रिपेयर कर रहे हो तो कर रहे होते हो। तो जब सोफी दूसरे कमरे में गई अपने बड़े भाई जियोफ से मिलने, तो वहाँ पर वो घुटनों के बल बैठा हुआ था और कोई मोटरसाइकिल का पार्ट ठीक कर रहा था और नीचे क्या बिछी हुई थी? कारपेट। कारपेट पे उसने न्यूज़पेपर बिछाया था और उस पर अपने मोटरसाइकिल के बनाने का काम कर रहा था क्योंकि वो एक मैकेनिक है। तो उसने न्यूज़पेपर इसलिए बिछाया था ताकि कारपेट खराब ना हो। He was 3 years out of school, an apprentice mechanic traveling to his work each day to the far side of the city. तो इसके बड़े भाई जियोफ को स्कूल कंप्लीट करे हुए 3 इयर्स हो चुके थे और वो अब एक अप्रेंटिस यानी कि अभी ट्रेनर, एक लर्नर है किसी सुपीरियर मैकेनिक के अंदर। तो कोई बहुत बड़े मैकेनिक है उसके अंडर में इसका भाई Geoff as a learner mechanic है, अभी काम कर सीख रहा है अभी, और वो रोज़ ट्रैवल करके काम करने जाता है शहर से बहुत दूर। He was almost grown up now and she suspected areas of his life about which she knew nothing, about which he never spoke. तो अब जो जियोफ है सोफी का भाई, वो अब ग्रोन अप है, यानी काफ़ी बड़ा है, काम करता है अपनी लाइफ में। और सोफी क्या सस्पेक्ट करती है उसके बारे में, यानी क्या गेस करती है, क्या सोचती है उसकी लाइफ में कि इसकी लाइफ तो कितनी अच्छी है, अब तो बड़ा है, जहाँ जाए जहाँ जा सकता है, इसको किसी के परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो उसके बारे में बहुत अच्छा अच्छा गेस करती है, यानी सोचती है। और about which he never spoke, यानी कि जो सोफी का बड़ा भाई जियोफ है वो बहुत कम बोलने वाला है, यानी is very silent type of a person, कम बात करता है। तो सोफी सोचती है कि इतना एंजॉय करता है ये अपनी लाइफ में, ये मुझे कभी बताता भी नहीं है। तो ये सब सोफी अपने ब्रदर जियोफ के बारे में सोच रही है।
He said little at all ever voluntarily. तो वो बोलती है कि मेरा भाई बहुत कम बोलता है और जब भी बोलता है वॉलंटरीली यानी जब ज़रूरत होती है सिर्फ उतना ही बोलता है। Words had to be prised out of him like stones out of the ground. तो कहती है उसके मुंह से शब्द ऐसे निकालने पड़ते हैं जैसे ज़मीन से हम कोई स्टोन यानी प्रेशियस स्टोन्स मिनरल्स उखा खोद के निकालते हैं, उसी तरीके से अपने भाई के मुंह से शब्द भी हमें निकालने पड़ते हैं क्योंकि वो बिल्कुल बहुत कम बोलता है। As she was jealous of his silence, और जो सोफी है उसके भाई के साइलेंस हमेशा जेलस रहती कि ये कुछ बोलता ही नहीं है, अपनी लाइफ के बारे में कुछ मुझे बताता ही नहीं है। When he wasn't speaking, it was as though he was away somewhere, out there in the world of those places she had never been. तो सोफी सोचती है कि जब मेरा भाई बात नहीं कर रहा होता है, घर में नहीं होता है, मतलब वो कहीं ऐसी जगह होता है जहाँ वो बहुत एंजॉय कर रहा होता है, जहाँ पर सोफी आज तक कभी गई भी नहीं और ना जा पाएगी क्योंकि वो बताता ही नहीं। तो बेसिकली सोफी इमेजिन करी कि मेरे भाई की लाइफ कितनी अच्छी है, वो एंजॉय करता है, मेरी लाइफ कितनी बोरिंग है और वो बताता भी नहीं है और ना मुझे ले जाता है अपने साथ। Whether they were only the outlying districts of the city or places beyond in the surrounding country, who knew? Outlining मतलब, आउटलाइंग मतलब डिस्टेंट प्लेसेस, कोई ऐसी जगह है जो बहुत दूर है। तो सोफी कहती है मेरा भाई शायद दूर दूर जगहों तक जाता है, चाहे वो सिटीज़ में हो या places beyond in the surrounding country, यानी कंट्री से थोड़ी सी दूर, अ, मतलब कंट्री यानी शहर, जिस विलेज में जिस जगह ये लोग रहते हैं उससे थोड़ा सा दूर किसी जगहों पे जाता है, कहाँ कहाँ जाके घूमता है मुझे तो पता ही नहीं है। Who knew यानी कहती है किसे पता, क्योंकि ये बताता ही नहीं कुछ। तो इसके अकॉर्डिंग इसके भाई की लाइफ बहुत अच्छी है जो ये इमेजिन करती है। इसके भाई ने कुछ नहीं बताया क्योंकि वो तो वैसे ही कम बोलता है, ये सिर्फ खुद ही इमेजिन करी कि मेरे भाई की लाइफ कितनी अच्छी है और मेरी कितनी बोरिंग है, और ये कुछ बोलता भी नहीं और शेयर भी नहीं कर रहा कुछ। They attained a special fascination simply because they were unknown to her and remained out of her reach. Fascination का मतलब क्या होता है? A special interest. जब आप, आप, आपको जानबूझ के किसी चीज़ में इंटरेस्ट आता है कि वाह कितनी अच्छी है, काश मैं भी ऐसी बन जाऊं, काश मैं ये बाइक खरीद लूं, तो इसको फैसिनेशन कहते हैं, यानी आपका इंटरेस्ट उस चीज़ में डेवलप हो रहा है। तो सोफी ये सब चीज़ें देख के अपने भाई की या सोच के फैसिनेट होती कि वाह यार, काश मैं भी, अ, कि काश मैं भी बाहर जाऊं, काश मैं भी घूमूं, दुनिया को देखूं, जहां तक वो पहुंच नहीं पा रही वहां तक उसको जाने की इच्छा है। किसको? सोफी को। Perhaps there were also people exotic, interesting people of whom he never spoke. It was possible though he was quiet and didn't make new friends easily. Perhaps का मतलब क्या होता है? Maybe, शायद। Exotic का मतलब क्या होता है? फॉरेन या नॉन नेटिव, यानी कुछ लोग जो एग्जॉटिक होते हैं वो फॉरेन से आते हैं या फिर इस पर्टिकुलर जगह के रेजिडेंशियल, रेजिडेंस, रेजिडेंस नहीं, रेजि-, रहते नहीं है यहाँ पर, नॉन रेजिडेंट्स होते हैं।
तो सोफी सोचती है शायद मेरे भाई जहाँ पे जाता है एग्जॉटिक लोगों से मिलता है, यानी कुछ फॉरेनर्स से मिलता है या उन बाहर के लोगों से मिलता है जो यहाँ के नहीं है, उनके साथ बैठता है, इंजॉय करता है, क्योंकि वो मुझे कुछ बताता ही नहीं है, नेवर स्पोक। तो ये सब रियलिटी नहीं है, ये सब सोफी सिर्फ इमेजिन कर रही है कि ऐसा ऐसा करता होगा मेरा भाई, बहुत इंजॉय करता है। और वो बताती है कि शायद वो इतना क्वाइट है कि वो अपने ईजीली इतने फ्रेंड्स बना ही नहीं पाता, तो क्या क्या एंजॉय करता है। तो बेसिकली जो सोफी का भाई जियोफ है, बड़ा भाई, वो ज़्यादा नहीं बोलता और इजीली फ्रेंड्स नहीं बनाता। Okay, she longed to know them. Longed में यानी विश। सोफी की हमेशा से इच्छा है कि मैं सब जानूं कि मेरे भाई की लाइफ में क्या हो रहा है, कहाँ वो जाता है, किन लोगों से मिलता है, कौन उसके फ्रेंड्स है, कैसे वो एंजॉय करता है। तो सोफी को ये सब जानने की इच्छा है। She wished she could be admitted more deeply into her brother's affections and that someday he might take her with him. Affections का मतलब क्या होता है? फॉन्डनेस या लव। तो सोफी ऐसी इच्छा रखती है, ऐसी विश है उसकी कि काश मेरा भाई जो है मुझसे और लव करने लगे, हमारा कनेक्शन आपस में बहुत अच्छा हो जाए, तो माइट भी किसी दिन वो मुझे अपने साथ बोले कि चलो सोफी तुम भी चलो, आओ तुम्हें घुमा के आता हूँ जहाँ मैं जाता हूँ, अपने न्यू फ्रेंड्स को मिलवाता हूँ। तो ये सब चीज़ें सोफी जो है सोच रही है अपने बड़े भाई जियोफ के बारे में। Though their father forbade and Geoff had never expressed an opinion, she knew he thought her too young. Forbade का मतलब क्या होता है? Not allowed, कोई चीज़ जिसकी परमिशन नहीं मिलती है। तो जियोफ को और सोफी को परमिशन नहीं थी उनके फादर के द्वारा कि सोफी को वो कहीं ले जाए अपने साथ, क्योंकि जियोफ अपने काम से जाता है तो फादर ने कभी परमिशन नहीं दी कि नहीं तुम अपने भाई से जाओ, भाई के साथ जाओ और घूमो। ऑल्सो उसका भाई ये भी सोचता है कि सोफी अभी बहुत यंग है, बहुत छोटी है, उसको अपने साथ मैं कहाँ ले जाऊँ। तो ये सब सोफी बता रही है। एंड she was impatient, लेकिन सोफी क्या है? इम्पेशेंट है, वो बेसब्र है, उसको तो बस जाना है, बाहर घूमना है और लाइफ एंजॉय करनी है भाई के साथ। She was conscious of a vast world out there waiting for her and she knew instinctively that she would feel as at home there as in the city which had always been her home. तो सोफी बहुत कॉन्शियस है, यानी सोफी को पता है कि बाहर एक वास्ट वर्ल्ड है, एक बड़ी दुनिया है जो उसका इंतज़ार कर रही है कि कब सोफी आएगी और हम, हम मुझसे मिलेगी, यानी दुनिया के लिए वो बोल रही है कि दुनिया उसका वेट कर रही है। और जो दु-, बाहर की दुनिया है, जो बाहर की सिटी है, वो उसको होम जैसी, घर जैसी लगती है, क्योंकि उसका बहुत मज़ा आता है बाहर की दुनिया में जाना और घूमना। It expectantly awaited her arrival. तो बेसिकली सोफी को ये लगता है कि दुनिया जो है उसके आने का, उसके अराइवल का वेट करी कि कब सोफी दुनिया में आएगी और घूमेगी इस ब्यूटीफुल वर्ल्ड में। She saw herself riding there behind Geoff. अब सोफी अपने दिमाग में इमेजिन कर रही है कि उसका भाई जियोफ बाइक चला रहा है और वो पीछे बाइक पे बैठी हुई है और बड़ी-बड़ी जगहों पे इधर-उधर घूमने जा रही है, एंजॉय कर रही है। अब ऐसा रियलिटी में बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि सोफी ये सब बाइक राइड जो है ये सब इमेजिन कर रही है।
He wore new shining black leathers and she a yellow dress with a kind of cape that flew out behind. Cape क्या होता है? स्टोल, ऐसा लॉन्ग श्रग, जैसा ये येलो कलर का श्रग है जो पूरा ये पूरा लूज सा है, इस पूरे को हम केप कहते हैं, जो श्रग स्टोल जैसा होता है। तो अब सोफी इमेजिन कर रही है कि वो अपने भाई के पीछे बाइक पर बैठी हुई है और उसके भाई ने क्या पहनी है? शाइनिंग ब्लैक लेदर्स, यानी ब्लैक कलर की लेदर की जैकेट पहनी है उसके भाई ने, और खुद सोफी ने येलो कलर की ड्रेस पहनी है इस तरीके की जिसमें ऐसा केप है, ऐसा लूज ड्रेस टाइप का पहना है। और जब बाइक चल रही है तो उसका जो केप है वो पीछे की तरफ उड़ रहा है, ऐसा वो सारा कुछ इमेजिन कर रही है। There was the sound of applause as the world rose to greet him. Applause यानी कि क्लैपिंग, तालियों की आवाज़। और सोफी ऐसा इमेजिन कर रही है कि जब वो जा रही है दुनिया के सामने बाइक पर बैठ के, तो जितने लोग हैं आसपास वो सब खड़े हो गए हैं, उसको ग्रीट कर रहे हैं, उसको welcome कर रहे हैं और तालियां बजा रहे हैं कि welcome to the world Sophie. तो बेसिकली सोफी ये सब चीज़ें इमेजिन कर रही है क्योंकि उसको बाहर की दुनिया में अपने भाई के साथ घूमना है। He sat frowning at the oily component he cradled in his hands as though it were a small dumb animal and he was willing to speak. So frowning का मतलब क्या है? फ्राउनिंग का मतलब अनॉयड, यानी परेशान होना किसी वजह से। कंपोनेंट का मतलब क्या होता है? किसी चीज़ का पार्ट या किसी चीज़ का कोई पीस। क्रैडल्ड का मतलब क्या होता है? होल्ड समथिंग डेलिकेटली, जब आप किसी चीज़ को बहुत आराम से पकड़े हो कि गिर ना जाए या टूट नहीं जाए। तो अब तक यहाँ तक इमेजिनेशन चल रही थी सोफी की कि मैं जा रही हूँ, दुनिया मेरे लिए खड़े होकर तालियां बजा रही है कि welcome to the world Sophie. फिर एकदम से अपने ख्यालों से बाहर आती है सोफी और देखती है अपने भाई को कि वो कोई इस तरीके से कोई मोटर मैकेनिक का, मोटर बाइक का कोई पीस लेके खड़ा हुआ है जो कि काफ़ी ऑयली है और ध्यान से पकड़ा हुआ है कि ताकि ऑयल की वजह से वो फिसल के गिर ना जाए वो पीस, क्योंकि वो मैकेनिक है। और वो देख के बहुत अनॉयड हो रहा है कि ये चीज़ बन क्यों नहीं रही मुझसे, और इसलिए परेशान हो रहा है कि जैसे कि मेरे हाथ में कोई एक डम एनिमल है जो बोलने के लिए रेडी है, यानी कि ये इस तरीके का एनिमल है मेरे हाथ में जो चल ही नहीं रहा, ये कब चलेगा। तो इस तरीके से वो अपने भाई को अपने मैकेनिक के पार्ट्स, मैकेनिक पार्ट्स से परेशान होती हुई देखती है रियलिटी में। I met Danny Casey, Sophie said. He looked around abruptly. अब सोफी आती है और फिर से फालतू की इमेजिनेशन की जो बातें हैं वो बताती है। वो बोलती है कि मैं डैनी कैसे से मिली। सोफी अपने भाई को बोलती है। अब डैनी कैसे कौन है? Danny Casey he is a Irish football player, ये बहुत फेमस फुटबॉल का प्लेयर है। ओके, तो वो अपने भाई को बताती है सुनो मैं डैनी कैसे से मिली। ही लुक्ड एब्रप्टली, यानी वो अपना काम करते करते सडनली उसको ऐसे देखता है और बोलता है वेयर, कहाँ मिली तुम डैनी कैसे से? In the arcade, funnily enough, it's never true. तो वो अपने भाई को बोलती है मैं उससे आर्केड में मिली। आर्केड यानी कि एक गैलरी, एक ऐसा मार्केट टाइप की जगह है जिसमें लाइन से बहुत सारी शॉप्स होती हैं, तो बाहर थोड़ा सा एरिया होता है जहाँ लोग चलते हैं घूमते हैं, उससे हम आर्केड कहते हैं। तो कहती है मैं उसको आर्केड में मिली थी।
फनीली इनफ, और फनीली इनफ यानी कि हमारी जो मीट थी बहुत फनी थी, यानी एकदम से हम मिल, मिल गए। तो उसका भाई बोलता है इट्स नेवर ट्रू, तुम सच नहीं बोल रही हो। I did to, वो कहती है मैं सच कह रही हूँ। You told dad, उसका भाई बोलता है उससे तुमने डैड को बताया कि तुम डैनी कैसे से मिली। She shook her head, उसने ऐसे किया, that means उसने नहीं बताया अपने डैड को कि वो डैनी कैसे से मिली। Chastened at his unawareness that he was always the first to share her secrets. Chastened का मतलब क्या होता है? हम्बल। तो जब उसके भाई ने पूछा कि तुमने डैड को बताया कि तुम डैनी कैसे से मिली, तो वो यूं करती है, that means no. और वो बहुत हम्बल तरीके से बोलती है अपने भाई से। क्यों? क्योंकि वो सोचती है कि मेरा भाई कैसा है, मैं जो भी इसको बताती हूँ he is the first person, मैं इसको अपनी हर अपनी सीक्रेट जाके बताती हूँ, और ये आके मुझसे पूछ रहा है कि तुमने डैड को बताया, कैसे पॉसिबल है कि मैं डैड को बताऊँ ये सब बातें, और वो तो गुस्सा हो जाएंगे, जबकि मैं तो हर बात आके अपने भाई को, बड़े भाई को आके सबसे पहले बताती हूँ। तो ये सब बातें वो सोच रही थी Sophie. I don't believe it, उसका भाई बोलता है मुझे तुम्हारी बातों पर कोई यकीन नहीं है। There I was looking at the clothes in Royce's window when someone came and stood beside me and I looked around and who should it be but Danny Casey. तो वो बताती है कि वो कैसे मिली डैनी कैसे से। वो बोलती है मैं रॉयस के विंडो पे खड़ी थी, यानी कि एक बड़ी सी क्लोथ्स की शॉप थी, क्लोथ्स का एक बहुत बड़ा शोरूम था, वहीं खिड़की पे खड़े होकर मैं क्लोथ्स को देख रही थी और एक इंसान आया मेरे पास में आके खड़ा हो गया। जैसे ही मैंने उसकी तरफ मुड़कर देखा तो वो कौन था? वो डैनी कैसे था। मैंने जब उसे देखा। All right, what does he look like? तो उसका भाई बोलता है ठीक है तुम मिली थी ना तो बताओ डैनी कैसे कैसा दिखता है। Oh come on, you know what he looks like. तो सोफी अपने भाई से बोलती है कम ऑन, तुम्हें पता है डैनी कैसे कैसे दिखता है, हमने कितनी बार उसे टीवी में देखा है, कितनी बार उसका हम फुटबॉल मैच देखने गए, हम सबको पता है डैनी कैसे कैसे दिखता है। क्लोज टू I mean. तो उसका भाई पूछता है नहीं मैं पूछना चाहता हूँ कि वो पास से कैसा दिखता है, क्योंकि तुम्हें तो वो पास से मिला ना। Well he has green eyes, gentle eyes. तो वो बताती है कि उसकी ग्रीन कलर की आंखें थी और जेंटल बहुत प्यारी सी आंखें थी उसकी। And he is not so tall as you think. और वो कहती है कि वो इतना टॉल नहीं, उसकी हाइट इतनी ज़्यादा नहीं है जैसा हम लोगों ने कई बार टीवी में और उसको मैच प्लेग्राउंड में देखा है, इतना टॉल नहीं है वो, उसकी हाइट बहुत कम है। She wondered if she should say about his teeth but decided against it. फिर वो सोचती है कि मैं अपने भाई को बताऊं क्या कि उसके टीथ कैसे थे। फिर कहती है चलो चलो मैं नहीं बताती हूँ। तो ये सब क्या है? ये सब सोफी की इमेजिनेशन है। ना ही वो डैनी कैसे से मिली, ना ही उसकी आंखें ग्रीन थी, ना ही उसने देखा था कि उसकी हाइट इतनी ज़्यादा थी। ये सब वो सिर्फ इमेजिन कर रही थी, फैंटेसाइज कर रही थी डैनी कैसे के बारे में, और ये झूठी झूठी फालतू की कहानियाँ अपने घर वालों को और अपने ब्रदर को बता रही थी।
Their father had washed when he came in and his face and arms were shiny and pink and he smelled of soap. तो अब उनके फादर अंदर आते हैं और अब वो नहा के आ गए, क्योंकि पहले क्या हो रहे थे, वो काम से आए थे, स्वेट हो रहे थे, वो नहा के आए, शाइन कर रहे थे और पिंक थे और उनके अंदर से सोप यानी साबुन की फ्रेगनेंस आ रही थी। He switched on the television, tossed one of the Derek's shoes from his chair onto the sofa and sat down with a grunt. तो जैसे ही वो अंदर अंदर आए हॉल में और उन्होंने टीवी ऑन करी और जिस चेयर पर वो बैठने वाले थे वहाँ पर उनके छोटे बेटे डेरेक का एक शू पड़ा था, तो उन्होंने उठाया और गुस्से में सोफ़ा पर फेंका और फिर वो अपनी चेयर पर बैठ गए विथ अ ग्रंट, यानी कि अ लो रफ वॉइस, गुस्से में कि कैसे लोग हैं घर में जूते रख लेते हैं, इस तरीके से वो शू फेंक के वहीं पर बैठ गए। Sophie meet Danny Casey, Geoff said. अब जियोफ अपने फादर को बताते हैं कि सोफी जो है वो डैनी कैसे से मिली। Sophie wriggled where she was sitting at the table. Wriggled यानी कि टर्न, तो जहां वो टेबल पे बैठी थी उसने टर्न होके देखा कि जियोफ ने फादर को बताया है कि सोफी अभी अभी डैनी कैसे से मिलकर आई है। Her father turned his head on his thick neck to look at her. तो उसके फादर टर्न होके देखते हैं कि उनका जो नेक है वो काफ़ी टर्न थिक है, काफ़ी मोटा है, तो वो अपने थिक नेक से टर्न होके सोफी की तरफ देखते हैं। His expression was one of disdains. Disdains का मतलब क्या होता है? The feeling that someone is unworthy of some respect. तो उसके फादर ने सोफी को देखा कि तुम डैनी कैसे से मिली थी। हाँ तो ठीक है, डैनी कैसे से तो मिले थे। क्यों? क्योंकि डैनी कैसे कोई इतना फेमस नहीं है, वो तो अभी टीम में है और उसको बहुत एक्सपीरियंस की ज़रूरत है। तो इस एक्सप्रेशन से उन्होंने अपनी बेटी को देखा। It's true, Geoff said. तो जियोफ अपने फादर से बोलता है ये सच बात है, वो बोल रही है मैं डैनी कैसे से मिलकर आई हूँ, तो ये सच बात है। I once knew a man who had known Tom Finney, his father said reverently to the television. Reverently का मतलब क्या होता है? With deep respect. और टॉम फिनी कौन है? टॉम फिनी सोफी के फादर के ज़माने के बहुत फेमस प्लेयर हैं, फुटबॉल प्लेयर हैं। तो उसके फादर कहते हैं कि तुम्हें पता है एक बार मुझे एक इंसान मिला था जो टॉम फिनी से मिलकर आया था, और ये चीज़ उन्होंने बहुत जब बोली, इसके फादर ने बहुत रिस्पेक्टफुली बोली जब वो टॉम फिनी की बात कर रहे थे। क्यों? क्योंकि वो टॉम फिनी की बहुत रिस्पेक्ट करते हैं और डैनी कैसे के नहीं करते। But that was a long time ago, you told us, Geoff said. तो जियोफ उनका बेटा बोलते हैं हाँ हाँ डैड आपने बताया था काफ़ी साल पहले कि आपका कोई फ्रेंड टॉम फिनी से मिलके आया था।
Casey might be that good someday. अब उसके फादर बोलते हैं हाँ डैनी कैसे भी जितना टॉम फिनी अच्छा उतना अच्छा भी एक दिन बन जाएगा। Better than that even, he is the best. और फिर उनका बेटा जो है जियोफ वो कहता है हाँ वो हो सकता है टॉम फिनी से भी अच्छा बन जाए क्योंकि जो डैनी कैसे है वो बेस्ट है, वो बहुत अच्छा फुटबॉल प्लेयर है। If he keeps his head on his shoulders, if he keeps his head on his shoulders का मतलब क्या है? Not to become over confident. तो यहाँ पर जो फादर है सोफी के वो अपने बेटे जियोफ से कहते हैं कि हाँ अगर डैनी कैसे ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट ना बने ना तो वो बहुत अच्छा कर सकता है, यानी बहुत अच्छा फुटबॉल खेल सकता है। If they look after him properly, और लोग भी उस, और लोग भी अगर उस पर उसको ध्यान से देखेंगे तो और वो ओवर कॉन्फिडेंट ना हो तो वो अच्छा कर सकता है। A lot of distractions for a youngster in the game these days. Distractions का मतलब क्या होता है? डिस्टर्बेंसेस। तो क्योंकि डैनी कैसे एक यंग है, आयरिश फुटबॉलर है, पर काफ़ी यंग एज में टीम में आया है, तो उसके फादर कहते हैं कि वो तो यंग है और यंग एज में बच्चों को तो बहुत सारे डिस्ट्रैक्शंस होते हैं, इधर उधर उनका ध्यान भटकता है। अगर उसका ध्यान ना भटके अपने गेम से तो वो बहुत अच्छा कर सकता है, जैसे टॉम फिनी करते थे। He will be all right, he is with the best team in the country. तो उस, उसके उसका बेटा जियोफ कहता है कि हाँ वो, वो अच्छा करेगा और वो इस कंट्री के सबसे बेस्ट टीम का फुटबॉल प्लेयर है तो वो अच्छा करेगा ही, फादर को बोलता है वो। He is very young yet. तो उसके पापा बोलते हैं अभी तो बहुत छोटा है। He is older than I am. तो जियोफ कहता है वो मुझसे तो बड़ा है, मेरी एज से तो बड़ा है, तो वो काफ़ी बड़ा है अभी। तो बेसिकली जियोफ जो है यहाँ पे डैनी कैसे की तारीफें कर रहा है अपने फादर से। Too young really for the first team. तो फादर बोलते हैं ये फर्स्ट टीम यानी जो नेशनल टीम है हमारी कंट्री की, फर्स्ट टीम यानी कि जो नेशनल टीम है, तो उसके फादर बोल रहे हैं कि वो इस नेशनल टीम के लिए काफ़ी छोटा है, यानी इसके पास अभी इतना एक्सपीरियंस नहीं है डैनी कैसे के पास। You can't argue with that sort of ability. तो उनका बेटा जियोफ कहते हैं कि आप इस चीज़ पे आर्ग्यू नहीं कर सकते फादर, आप बहस नहीं कर सकते कि उसकी एबिलिटी, उसकी स्किल्स कितनी अच्छी है, क्योंकि उसकी स्किल्स बहुत अच्छी है, इसीलिए तो वो फर्स्ट टीम में है यानी नेशनल टीम में है कंट्री की। He is going to buy a shop, Sophie said from the table. अब सोफी ये सब बातें सुन रही है वहाँ टेबल पे बैठे बैठे। अब सोफी एक नई इमेजिनेशन की कहानी बता रही है। वो कहती है वो अब एक शॉप खरीदने वाला है, यानी अब एक दुकान खरीदेगा। हर फादर ग्रिमेस्ड। <laughs> तो अब उसके फादर जो है वो ग्रिमेस्ड हो गए हैं, यानी बहुत गुस्सा हो गए उसकी बात सुन के। Where did you hear that? वो कहते हैं तुम कहाँ से सुन के आई कि इतना बड़ा फुटबॉलर जो है फेमस वो अब एक शॉप खोलने वाला है। He told me सो। तो कहती है उसी ने मुझे बताया कि मैं अब दुकान खोलने वाला हूँ एक। He muttered something inaudible and dragged himself round in his chair. Inaudible का मतलब अनहर्ड, कोई ऐसी चीज़ जो अभी ठीक से सुनाई नहीं दे रही। तो उसके फादर जो है कुछ भी कह रहे हैं, हम्म पागल हो गई इस टाइप की कुछ भी बात अपनी धीरे धीरे बोल रहे हैं ताकि किसी को सुनाई नहीं दे।
This another of your wild stories and dragged himself round his chair. तो उन्होंने अपनी चेयर जोर से घुमाई और सोफी को बोला, फिर से तुम अपनी वो वाइल्ड स्टोरी सुना रही हो हमें, यानी वही फालतू की इमेजिनेटिव बातें जो रियलिटी में सच नहीं है। तो वो अपनी बेटी को ऐसा चिल्लाते हैं। She met him in the arcade, Geoff said, and told him how it had been. तो जियोफ बोलता है अपने फादर से कि वो आर्केड में यानी गैलरी मार्केट में डैनी कैसे से मिली है और कैसे मिली वो भी उसने मुझे बताया है पापा। One of these days you are going to talk yourself into a load of trouble, her father said aggressively. तो क्योंकि सोफी हमेशा इस तरीके की इमेजिनेटिव बातें, फालतू की बातें करती रहती थी जो रियलिटी में सच नहीं होती थी, उनके फादर ने अग्रेसिवली यानी गुस्से में बोला कि सोफी तुम जिस तरीके से बात करती रहती हो, एक दिन अपने आप को देखना बहुत ट्रबल में, बहुत मुसीबत में पाओगी। Geoff knows it's true, don't you Geoff? तो सोफी अपने फादर से कहती है नहीं नहीं मैं सच कह रही हूँ, जियोफ को पता है कि मैं सच कह रही हूँ, जियोफ तुम्हें पता है ना मैं सच कह रही हूँ। He don't believe you though, he like to, he like to. तो फादर कहते हैं वो कोई तुम्हारी बात पे बिलीव नहीं करता सोफी, क्योंकि तुम छोटी हो, तुम्हें बुरा ना लगे, तो वो ऐसा प्रिटेंड करता है, शो करता है कि अच्छा ऐसा हुआ था, अच्छा ओके ओके तुम्हारी बात सही है। जियोफ भी तुम्हारी बात पे बिलीव नहीं करता है, वो सिर्फ शो करता है ऐसा। The table lamp cast an amber glow across her brother's bedroom wall and across the large poster of United United's first team squad and the row of colored photographs beneath three of them of the young Irish prodigy Casey. तो अब यहाँ पर एक अलग सीन चल रहा है। अब क्या हो रहा है, अब यहाँ पे सीन चल रहा है जियोफ के रूम का सीन। जियोफ के रूम में एक टेबल लैंप चल रहा है जिसमें एम्बर ग्लो लाइट है, यानी उसके रूम में इस तरीके की एक लाइट है, लैंप है, जो कि इस तरीके की येलो लाइट वॉल पे रिफ्लेक्ट कर रहा है। और वॉल पे क्या है, एक पोस्टर लगा है जिसमें अलग-अलग फेमस फुटबॉल प्लेयर्स की पिक्चर्स है और इसमें से आ, पूरी एक रो कलर्ड फोटोग्राफ्स में, जिसमें से तीन फोटोग्राफ्स तो फेमस प्रोडिगी यानी फेमस पर्सन की है और वो फेमस पर्सन है डैनी कैसे। तो बेसिकली बहुत बहुत सारी फोटोग्राफ्स लगी हुई हैं और तीन चार फोटोग्राफ्स तो उसमें डैनी कैसे की हैं। Okay, promise you will tell no one, Sophie said. तो अब सोफी अपने भाई जियोफ से बोलती है कि तुम मुझसे प्रॉमिस करो कि तुम ये बात किसी को नहीं बताओगे कि मैं डैनी कैसे से मिली। Promise Geoff, dad's nothing to tell this there. तो जियोफ कहता है nothing to tell is there. तो जियोफ कहता है इसमें कुछ ऐसी बात ही नहीं है जो मैं लोगों को जाके बताऊं कि मेरी बहन डैनी कैसे से मिली। Promise Geoff, dad murder me. तो प्रॉमिस, तो जियोफ, सोफी जियोफ से कहती है कि नहीं तुम मुझसे प्रॉमिस करो कि तुम नहीं किसी को नहीं बताओगे, नहीं तो डैड मेरा मर्डर कर देंगे। तो बेसिकली अब सोफी क्या बता रही है जियोफ को, एक और अपना सीक्रेट बता रही है और उसी सीक्रेट के लिए वो कह रही है कि जियोफ अब मैं तुम्हें एक बात और बताती हूँ, तुम बस किसी को बताना मत, अगर तुमने किसी को बताया तो डैड मेरा मर्डर कर देंगे।
तो जियोफ कहता है only if he thought it was true. तो जियोफ कहता है क्यों मर्डर करेंगे डैड तुम्हारा, जब डैड तुम्हारी बात का विश्वास ही नहीं कर रहे कि सच है तो क्या मर्डर करेंगे, उन्हें कोई ट्रस्ट वर्स्ट नहीं है तुम्हारी बात का। प्लीज़ जियोफ, फिर वो अपने भाई से कहती है प्लीज़ जियोफ मैं तुम्हें एक बात बताने वाली हूँ, तुम प्रॉमिस करो किसी को मत बताना। Christ Sophie, you still at school, Casey must have strings of girls. Strings यानी कि सो मेनी। तो उसकी इतनी सारी बकवास सुन के जो उसका भाई है जियोफ वो कहता है जीसस क्राइस्ट सोफी तुम अभी एक छोटी बच्ची हो, तुम कैसे के पीछे लगी हो, डैनी कैसे के पीछे लगी हो, उसके आसपास कितनी सारी गर्ल्स होंगी, तुम कहाँ उसके पीछे लगी हो। नो ही डजेंट। अब सोफी एक कहानी और बोलती है, बताती है नहीं नहीं उसके पीछे कोई ज़्यादा गर्ल्स नहीं है। How could you know that, he jeered. Jeered यानी किसी को टीज करते हुए, यानी किसी के मज़े लेते हुए। तो उसका भाई उसके मज़े लेते हुए बोलता है तुम्हें कैसे पता कि उसके पीछे बहुत सारी गर्ल्स नहीं है। He told me that's how. तो सोफी कहती है उसी ने मुझे बताया। As if anyone would tell a girl something like that. तो जियोफ उसका भाई बोलता है वो तुमसे मिला और उसने तुम्हें पहली बार मिला और वो तुम्हें पहली बार मिलके क्या बोलता है कि मेरे पीछे बहुत सारी गर्ल्स नहीं है, ऐसे कैसे हो सकता है। Yes he did, he isn't like that, he is quiet. तो सोफी कहती है हाँ हाँ उसने मुझे बताया, और जैसा तुम लोग उसे समझ रहे हो वो वैसा नहीं है, वो बहुत क्वाइट है, बहुत शांत टाइप का इंसान है वो। Not as quiet as all that apparently. Apparently यानी सीमिंगली, जैसा दिखाई दे रहा है। तो जियोफ कहता है जैसा मुझे दिखाई दे रहा है और जैसा तुम बता रही हो कि वो तुम्हें इतनी सारी बता रहा है, इतनी सारी बातें बता रहा है, इससे ये तो नहीं दिखता कि वो कोई क्वाइट टाइप का इंसान है। वो तुम्हें बता रहा है मैं एक शॉप खोल-, खोलने वाला हूँ, वो तुम्हें बता रहा है मेरे पीछे गर्ल्स नहीं है, तो ऐसा तो कोई क्वाइट लड़के नहीं बोलते। तो उसका भाई उसको बोलता है ये सब चीज़ें। It was nothing like that Geoff, it was me spoke first. तो वो अपने भाई को बोलती है जियोफ ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं ही थी वो फर्स्ट पर्सन जिसने उससे जाके बात करी, वो नहीं आया था मुझसे बात करने। When I saw who it was, I said, Excuse me, but aren't you Danny Casey? And he looked sort of surprised. तो कहती है जब मैंने उसको देखा मैं उसको आइडेंटिफाई कर लिया था कि वो डैनी कैसे, लेकिन फिर भी मैं उसके पास गई और मैंने बोला excuse me, are you Danny Casey? जब मैंने उससे बोला तो वो थोड़ा सा ऐसा सरप्राइज टाइप का हो गया। And he said yes that's right. और उसने बोला हाँ हाँ मैं डैनी कैसे हूँ। And I knew it must be him because he had the accent, you know, like when he, when they interviewed him on the television. तो कहती है जैसे ही उसने बोला हाँ मैं डैनी कैसे हूँ, मैं एक सेकंड में समझ गई कि हाँ ये डैनी कैसे ही है, उसका एक्सेंट सुन के, द वे ही स्पीक्स, ये सुन के मैं समझ गई कि ये डैनी कैसे ही है, क्योंकि जब हमने टीवी में उसका इंटरव्यू सुना है तो एग्जैक्टली वही वॉइस थी जो उसकी थी, तो मैं समझ गई ये पक्के में डैनी कैसे ही है। So I asked him for an autograph for little Derek, but neither of us had any paper और अ पेन। फिर वो बोलती कि फिर मैंने ना अपने छोटे भाई डेरिक के लिए उससे ऑटोग्राफ मांगा कि प्लीज़ मुझे आप अपना ऑटोग्राफ दे सकते हैं, लेकिन हम दोनों के पास ना ही पेन था ना ही पेपर था। तो ऐसे करके हमारी बातचीत शुरू हुई। तो ये सब बातें सोफी अपने भाई जियोफ को बता रही है।
So then we just talked a bit, फिर वो कहती फिर हमने कुछ नहीं, थोड़ी बहुत हमने बातें करी about the clothes in Roy's window. और किस बारे में बातें थी, क्योंकि हम लोग रॉयज शोरूम के बाहर खड़े थे जो कि क्लोथ्स का शोरूम है, उसी के हम लोग कुछ भी कुछ भी बातें कर रहे थे। He seemed lonely, after all it's a long way from west of Ireland. तो सोफी बताती है अपने भाई को कि वो बहुत लोनली लग रहा था, यानी बहुत अकेला टाइप का फील कर रहा था, क्योंकि वो इतनी दूर से ट्रैवल करके, क्योंकि वो आयरिश फुटबॉलर है, तो वो कहाँ से आया है, वेस्ट ऑफ आयरलैंड से आया है, जहाँ पे ये लोग रहते। तो कहती है शायद वो इतनी लॉन्ग जर्नी करके आया था, थक गया था, बहुत लोनली फील कर रहा था। And then just as he was going he said if I would care to meet him next week he would give me an autograph then. Of course I said I would. तो सोफी अपने भाई को बताती है, फिर जाते जाते वो मुझे एक चीज़ बोल के गया कि अगर मैं उससे नेक्स्ट वीक मिलने का प्रॉमिस करती हूँ तो वो नेक्स्ट वीक मुझे अपना ऑटोग्राफ देगा, और मैंने बोला हाँ हाँ मैं तुमसे बिल्कुल मिलूंगी। As if he ever show up. तो जियोफ बोलता है और तुम्हें लगता है कि वो सच में आएगा अगले हफ्ते और तुमसे मिलेगा? You do believe me now don't you. तो सोफी कहती है अब तुम्हें मेरी बात का विश्वास करना ही पड़ेगा जियोफ, और तुम नहीं करोगे क्या मेरी बात का विश्वास? तो ये सब अपने वो भाई से कह रही है। अब ये जो पूरी कहानी है कि वो लोनली दिख रहा था, वो दूर से ट्रैवल करके आया था, उसने मुझसे बोला नेक्स्ट वीक आके मिलना, ये कुछ भी रियलिटी नहीं है, ये कुछ भी सच्चाई नहीं है, ये सिर्फ सोफी का इमेजिनेशन है, क्योंकि वो डैनिक ऐसे एक बड़े से सेलिब्रिटी को, फुटबॉल प्लेयर को पसंद करती है, तो उसके दिमाग में उसको लेके बहुत सारी फैंटेसीज है। That's it, और कुछ भी इसमें रियलिटी नहीं है। He dragged his jacket, which was shiny and shapeless, from the back of the chair and pushed his arms into it. She wished he paid more attention to his appearance. फिर ये सब बातें उसने कर ली अपनी बहन से जियोफ ने, फिर उसने ड्रैग्ड यानी कि पुल्ड, फिर वो अपना मैकेनिक के काम से उठा और चेयर पे इस तरीके से जो उसका ब्लैक लेदर जैकेट पड़ा था उसने उठाया और अपना एक आर्म डाला उस जैकेट में। तो जब ये देखती है सोफी अपने भाई को तो वो सोचती है कि मेरा ब्रदर कितना स्मार्ट है, कितना टॉल है, लेकिन उसको अपने अपीयरेंस पे अटेंशन करना चाहिए, ध्यान देना चाहिए कि वो अच्छे अच्छे कपड़े पहने और अच्छा दिखाई दे। Wished he cared more about clothes, और वो सोचती है कि मेरा भाई अपने कपड़ों पे और ध्यान दे और अच्छे अच्छे कपड़े पहने। He was tall with a strong dark face. वो सोचती है मेरा भाई कितना टॉल है, कितना स्ट्रॉन्ग, उसका इतना बढ़िया सा डार्क फेस है, हैंडसम है। It's the unlikeliest thing I ever heard, he said. और बस जियोफ अपना जैकेट पहनते हुए जब वहाँ से जाता है तो वो अपनी बहन को बोलता है कि जो तुमने मुझे अभी बातें बताई है ना, ये इस दुनिया की सबसे अनलाइकलीएस्ट थिंग है जो मैंने सुनी है, यानी सबसे अनएक्सपेक्टेड और डाउटफुल। मुझे यकीन ही नहीं होता था कि तुम कितनी बकवास बातें कर रही हो मुझसे। तो ये सब वो अपनी किससे बोलता है, अपनी बहन से बोलता है जियोफ।
On Saturday they made their weekly pilgrimage to watch United. अब यूनाइटेड क्या है? यूनाइटेड वहाँ की फुटबॉल टीम का नाम है। तो हर सैटरडे की तरह इस सैटरडे भी सोफी, उसके दोनों भाई और उसके फादर का प्लान बनता है कि हम लोग ये फुटबॉल मैच देखने जाएंगे। पिलग्रिमेज मतलब, पिलग्रिमेज का रियलिटी में मतलब ये होता है कि जब आप कोई रिलीजियस जर्नी पे जा रहे हो, यानी कोई यात्रा पे, किसी तीर्थ यात्रा पे जा रहे हो। लेकिन यहाँ पर पिलग्रिमेज का मतलब ये है their devotion towards football match, क्योंकि वो हर साल हर हफ्ते जाते ही हैं फुटबॉल मैच देखने, तो इस साल भी, इस, इस हफ्ते भी वो लोग सैटरडे को जा रहे हैं। Sophie and her father and little Derek went down near the goal. Geoff as always went to his mates higher up. Mates का मतलब क्या होता है? फ्रेंड्स। तो हर बार की तरह जो ये गोल है, जहाँ पर गोल डालते हैं, उसके पीछे वाली सीट्स पे सोफी, उसके फादर और उसका भाई डेरेक थे। और जो ऊपर की सीट्स हैं, जो ऊपर की जो सीट्स थी, वहाँ पर हर बार की तरह जियोफ अपने फ्रेंड्स के साथ जाके बैठ गए। और ये लोग आए थे मैच देखने, किसका? डैनी कैसे का। और वो किस टीम का था? यूनाइटेड नाम की टीम का था वो player. United won two nil and Casey drove in the second goal, a blend of innocence and Irish genius, going round the two big defenders on the edge of the penalty area with her father screaming for him to pass and beating the hesitant goalkeeper from a dozen yards. तो क्या देखा उन्होंने? उन्होंने देखा कि जो मैच है वो टू नील से यूनाइटेड टीम जीत गई है, यानी कि यूनाइटेड टीम जिसमें डैनी कैसे था उनको दो पॉइंट्स मिले थे और जो ऑपोजिट टीम थी वो नील पॉइंट्स पे थी, यानी उनको जीरो पॉइंट्स मिले थे। और जो सेकंड गोल था वो डैनी कैसे ने ही किया था और वो बहुत इनोसेंट लग रहा था और वो आयरिश जीनियस लग रहा था जब वो खेल रहा था, और ये सब चीज़ें सोफी देख रही थी उसको। और उसने कैसे किया सेकंड गोल, उसने कैसे मारा? ये दो डिफेंडर्स थे, एक डिफेंडर ये और एक डिफेंडर ये, दोनों उस, दोनों उसको डिफेंड करने की कोशिश कर रहे थे और उसको गोल नहीं मारने दे रहे थे। लेकिन जो ये ब्लू टीम में है, ये आपका डैनी कैसे था, उसने उन डिफेंडर्स को डिफीट करते हुए पेनल्टी एरिया से निकालते हुए एक जोर से बारह यार्ड्स दूर, यानी बारह कदम दूर से इसने किक मारा और बॉल गोल में चली गई और वो लोग जीत गए। जब वो इस तरीके से इन दोनों डिफेंडर्स को बॉल पास नहीं कर रहा था, उसके फादर वहां से चिल्ला रहे थे कि पास इट, पास इट। वो बेसिकली जैसा मैच देते, देखते हैं और एक्साइटेड होते हैं, वो इस तरीके से एक्साइटेड हो रहे थे। सोफी ग्लोड विद प्राइड। जैसे ही डैनी कैसे ने सेकेंड गोल मारा और उनकी टीम जीत गई, सोफी के पूरे गाल पिंक हो गए, वो ब्लश करने लगी और उसको प्राउड फील होने लगा डैनी कैसे के ऊपर। Afterwards Geoff was ecstatic. Geoff क्या हो गया, वो एक्सटैटिक हो गया, यानी वो भी बहुत जॉयफुल हो गया, बहुत एक्साइटेड हो गया कि हमारी टीम जीत गई। I wish he was an English man, someone said on the bus. अब मैच हो गया, ये लोग खुश हो गए। अब ये लोग सब बस में बैठ के वापस अपने घर की तरफ जा रहे थे। बस में बहुत सारे दूसरे लोग भी थे। तो सोफी ने सुना कि बस में बैठे हुए एक इंसान बोलता है काश जो डैनी कैसे है वो इंग्लिश मैन होता और आयरिश नहीं होता, यानी आयरलैंड से बिलोंग नहीं करता, इंग्लिश मैन होता, यहाँ की कंट्री का होता। Ireland will win the World Cup, little Derek told his mother when Sophie brought him home. तो जब सब लोग घर आ गए मैच देख के, तो सोफी का जो छोटा भाई है डेरेक, वो अपनी मदर को बताता है कि देखना मदर, आयरलैंड ही मैच जीतेगी, फुटबॉल का मैच जीतेगी। Her father was gone to the pub to celebrate, और उसके फादर तो इतना खुश थे कि आयरलैंड मैच जीत गई तो वो सेलिब्रेशन करने के लिए पब चले गए थे। What's this you have been telling, Jancy said next week. तो अब यहाँ पे जो है एक सीन खत्म होता है और दूसरा सीन स्टार्ट होता है। अब नेक्स्ट डे की स्टार्ट हो गया। यहाँ पे जैंसी जो कि सोफी की बेस्ट फ्रेंड और क्लासमेट है, वो दोनों वॉक कर रहे हैं, स्कूल से वापस घर आ रहे हैं। तो जैंसी क्या बोलती है, what's this you have been telling, तुम ये सब क्या बता रही हो सोफी, हम सब लोग सुन रहे हैं। तो सोफी कहती है अबाउट what, क्या बताया मैंने तुम्हें। Your Geoff told our Frank you met Danny Casey. तो जैंसी उसकी फ्रेंड बोलती है सोफी को कि तुम्हारे बड़े भाई जियोफ ने मेरे भाई फ्रैंक को बताया कि तुम डैनी कैसे से मिली थी। This wasn't an inquisition, just Jancy being nosy. Inquisition का मतलब क्या है? किसी बारे में इन्वेस्टिगेशन। और नॉजी का मतलब क्या होता है? क्यूरियस, जानने की इच्छा। तो जैंसी जो है वो सोफी से कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं कर रही थी, वो सिर्फ जानने के लिए क्यूरियस थी कि ऐसी क्या बात है जो वो डैनी कैसे से मिली। बट सोफी वॉज स्टार्टल्ड, उसकी ये बात सुन के सोफी स्टार्टल्ड हो गई, यानी कि एकदम शॉक में आ गई कि मैंने तो ये बात सिर्फ जियोफ को बताई थी, ये बात जैंसी को कैसे पता चली कि मैं डैनी कैसे से मिली। ओ दैट, तो फिर सोफी कहती है अच्छा अच्छा वो बात, okay. Jancy frowned, sensing she was covering, yes that. तो जैंसी जो है वो फ्राउन करती है, यानी कि थोड़ा अजीब सा एंग्री फेस बनाती कि अच्छा इससे मैं पूछ रही हूँ कोई बात, ये कवर करने की कोशिश करी, अच्छा अच्छा वो बात, ऐसा ऐसा मुझसे बोल रही है। तो जैंसी बोलती है हाँ वो बात, बताओ मुझे क्या है वो बात। तो सोफी कहती है वेल यस I did. वो बोलती है हाँ हाँ मैं I did, यानी मैं मिली थी डैनी कैसे से, हाँ मिली थी मैं। क्योंकि यहाँ पे सोफी अपनी बात बताना नहीं चाह रही जैंसी को, इसलिए थोड़ा कवर कर रही है। You never did, Jancy explained. तो जैंसी कहती है तुम कभी नहीं मिली डैनी कैसे से, कब मिली तुम डैनी कैसे से। Sophie glared at the ground. अब सोफी गुस्से से ज़मीन पर ऐसे देखने लगी क्योंकि उसकी बात सामने आ गई उसकी फ्रेंड की, वो बताना भी नहीं चाहती थी और वो बोल रही है मैं मिली थी और वो उसकी बात का बिलीव भी नहीं कर रही है।
Damn that Geoff, this was a Geoff thing and not a Jansie thing. तो वो ज़मीन पे देख रही है सो, सोफी और उसको गुस्सा आ रहा है। वो सोच रही है कि ये जियोफ थिंग था, यानी कि ये जो बात है ये मेरे और जियोफ के बीच का सीक्रेट थी। This is not a Jansie thing, यानी ये जैंसी के मतलब की बात नहीं है। तो उसको बहुत गुस्सा आ रहा था कि जियोफ ने ये बात जैंसी के ब्रदर को बताई और उसके ब्रदर ने जैंसी को बता दी, तो ये बात उसकी फैल गई। It was meant to be something special just between them. तो सोफी सोचती कि ये एक स्पेशल बात थी जो सिर्फ मेरे और मेरे भाई जियोफ के बीच की थी, उसने क्यों बताई उसके भाई को। समथिंग सीक्रेट, वो कहती है ये एक सीक्रेट बात थी। It wasn't a Jansie kind of thing at all, और ये जैंसी के बारे में बात नहीं थी, जैंसी को बताने वाली बात नहीं थी। तो उसको बेसिकली अपने भाई पर बहुत गुस्सा आ रहा था। Tell gawky Jansie something like and that the whole neighbourhood would get to know it. Gawky मतलब ग्रेसलेस, तो वो बेसिकली गुस्से में जैंसी के बारे में सोच रही कि जैंसी बहुत ग्रेसलेस है, यानी कि बहुत बेहुदी लड़की है। तो वो सोच रही है कि जैंसी को कोई भी बात बताओ, वो ऐसी लड़की कि पूरे नेबरहुड में, पूरे मोहल्ले में, पूरे नेबर्स को बात फैला देती है, वो इस टाइप की बात है। Damn that Geoff was nothing scared, nothing sacred. तो वो अब जियोफ के बारे में सोचती कि इस जियोफ के ऊपर तो मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है, इसने कोई सीक्रेट नहीं रखा और इसको कभी नहीं बताना चाहिए, मैं इस पर कितना ट्रस्ट करती थी। It's a secret meant to be, और वो सोचती है कि ये सीक्रेट था, उसने कैसे बताया उसको। I will keep a secret Soph, you know that. तो सोफी जो है वो जानसी को बोलती कि देखो मैंने अब तुम्हें बता दिया ना कि हम लोग, मैं डैनी कैसे से मिली थी, तो ये सीक्रेट है। तो सोफी कहती है, जानसी कहती है I will keep a secret Soph, you know that, कि मैं तुम्हारी सीक्रेट बात सीक्रेट ही रखूंगी, तुम्हें पता है ना मैं नहीं बताऊंगी तुम्हारी बात। I wasn't going to tell anyone, there'll be a right old row if my dad gets to hear about it. Row का मतलब क्या होता है? सो मच ऑफ नॉइस या लड़ाई या झगड़ा। तो सोफी जैंसी से कहती है कि देखो मैं ये बात किसी को नहीं बताने वाली थी, लेकिन अब तुम्हें पता चल गई तो ठीक है, और तुम्हें पता है कि मेरे डैड को अगर ये बात पता चली कि मैं जानसी, कि मैं डैनी कैसे से मिली हूँ, तो बहुत वो गुस्सा होगा और गुस्सा होंगे और मेरे घर में एक रो हो जाएगा। रो यानी बहुत लड़ाई झगड़ा, और जिसकी वजह से घर में बहुत ज़्यादा शोर होता है। Jansie blinked, a row? I have, I have thought he'd be chuffed as anything. Chuffed यानी कि चीयरफुल, यानी जो इंसान खुश रहता है। तो जानसी ब्लिंक करती है, यानी आंख मारती है सोफी को और कहती है अ रो, तुम्हारे घर में एक लड़ाई, एक झगड़ा, मुझे तो लगा कि तुम्हारे फादर बहुत चीयरफुल है, बहुत खुश हैं। She realised then that Jansie didn't know about the date bit. Geoff hadn't told about that. She breathed more easily. तो जैसे ही जानसी ने ये बोला कि रो, तुम्हारे घर में एक लड़ाई झगड़ा, मुझे तो लगा तुम्हारे फादर बहुत चीयरफुल है, ये बात सुन के सोफी को ये बात कंफर्म हो गई कि जियोफ ने सब बातें बताई हैं, लेकिन एक चीज़ छोड़ दी, उसने वो डेट वाली बात नहीं बताई कि मैं कुछ दिनों बाद या नेक्स्ट वीक डैनी कैसे से मिलने वाली हूँ। तो ये सुन के वो बहुत शांत हो गई, उसने सांस ली, ब्रीद लिया कि चलो एटलीस्ट सब बताया उसने, एक चीज़ तो नहीं बताई कि एटलीस्ट मैं डेट पे मिलने वाली हूँ डैनी कैसे से।
So Geoff hadn't let her down after all, he believed in her after all. तो इससे ये समझती है कि वो चलो जियोफ ने मुझे let down नहीं किया, मुझे इतना तो नहीं किया कि सब कुछ बता दिया उसने, एटलीस्ट ये चीज़ तो छोड़ दी कि चलो नेक्स्ट वीक मैं क्या करने, मैं ये नहीं बताया एटलीस्ट कि मैं नेक्स्ट वीक डैनी कैसे से मिलने वाली हूँ। और अब फिर से वो ट्रस्ट कर रही है कि चलो ठीक है, ये बताने लायक इंसान है। After all some things might be sacred. तो वो सोच रही है, अ, सोफी की कुछ चीज़ें तो सीक्रेट होती हैं जो नहीं बताई जाती हैं। It was just a little thing really. I asked him for an autograph but we hadn't any paper or pen, so it was no good. How much had Geoff said? तो फिर वो एक पूरी कहानी जो सोफी है वो जैंसी को बताती है कि वो कैसे मिली थी। तो उसने वही बताया कि अरे कुछ नहीं, हम लोग उधर गैलरी में, उधर आर्केड में मिले और मैंने उससे ऑटोग्राफ मांगा और फिर हमने देखा कि हम दोनों के पास ना पेपर है ना पेन है, तो बस ऐसी ही हमारी बात स्टार्ट हो गई। फिर वो पूछती है फिर जियोफ ने तुम्हें और क्या बताया? कौन पूछता है ये? सोफी पूछ रही है जैंसी से। Jesus, I wish I would have been there. तो जैंसी कहती है ओ गॉड जीसस, काश मैं भी वहाँ होती तो मैं भी डैनी कैसे से मिल लेती। Of course my dad didn't want to believe it. You know what a misery he is. Misery यानी कि डिस्कम्फर्ट। तो वो कहती है देखो तुमने मेरी बात का बिलीव कर दिया, लेकिन मेरे जो डैड है वो बिल्कुल इस बात का मेरा बिलीव नहीं करेंगे, इसलिए मैं ये बात उन्हें नहीं बताना चाहती कि मैं अब डैनी कैसे से, मतलब कि मैं डैनी कैसे से मिली। और तुम्हें पता ही है वो कितने मिजरी यानी कितना परेशान करते हैं, घर में चिल्ला चिल्लाते हैं और नॉइज़ क्रिएट करते हैं। But the last thing I need is queues of people around our homes asking him, asking him what's all this about Danny Casey. He would murder me. तो वो सोफी जो है वो जैंसी से कहती है और एक चीज़ जो है मैं बिल्कुल नहीं चाहती वो ये है कि जैसे ही दुनिया को पता चलेगा कि मैं डैनी कैसे से मिली तो बहुत सारे क्राउड और लोग, न्यूज़ रिपोर्टर्स मेरे घर के आसपास इकट्ठा हो जाएंगे और फिर वो मुझसे क्वेश्चंस पूछेंगे डैनी कैसे के बारे में कि वो कैसा दिखता है, आपने कब मिले, कैसी आपने बात करी उससे, ये सब चीज़ें पूछेंगे। और अगर इतने सारे लोग इकट्ठा हो गए मेरे घर के बाहर तो my dad would murder me, मेरे डैड मेरा मर्डर कर देंगे। And you know how my mum gets when there is a row. तो वो कहती है और तुम्हें तो पता ही है जैंसी कि मेरी बेचारी मदर कैसी हो जाती है जब हमारे घर में एक रो होता है, यानी कि फाइट होती है, लड़ाई झगड़ा होता है, क्योंकि मेरी मम्मी बेचारी बहुत सीधी है, वो कुछ बोल नहीं पाती। तो ये सब चीज़ें वो बता रही है अपनी फ्रेंड जैंसी को। Jancy said hushed, you can trust me Soph, you know that. Hushed यानी कि किसी को हम बोलते हैं क्वाइट। तो क्योंकि ज-, सोफी इतना सारा एक्सप्लेनेशन दे रही है जैंसी को कि अरे ऐसे वैसे, तो तुम प्लीज़ इस बात को सीक्रेट रखना, किसी को मत बताना, मेरे पापा मेरा मर्डर कर देंगे, मेरी मम्मी बेचारी कैसे हो जाती है, घर में लड़ाई होती है। तो ये सब चीज़ें सोफी जैंसी को बता रही है। और फिर जैंसी कहती है हश, मतलब चुप हो जाओ यार, ठीक है, it's okay, मैं नहीं बताऊंगी तुम्हारी बात किसी को, ये सीक्रेट मैं किसी को नहीं बताऊंगी।
So children, here we come to an end of this session. मैंने इस Chapter को टू पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ और यहाँ पे इस Chapter का फर्स्ट पार्ट मैं कंप्लीट करती हूँ। और I hope अगर आपको सेकंड पार्ट देखना होगा तो आप बिल्कुल स्टे ट्यून्ड रहेंगे और हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे। सो चिल्ड्रन स्टे ट्यून्ड क्योंकि मेरी जो नेक्स्ट वीडियो होगी वो इस Chapter का पार्ट टू होगा। तब तक के लिए bye bye and take care.